ये जो महला मेरे सामने बैठी हुई है ये बहान उनका नाम अंबिका देवी है चलिए इन से बात करते हैं कि ये किसलिए आई है क्या इनको तकलीफ था अंबिका जी आप बताईए अपने बारे में नमस्कार दोस्तों मैं जडीडी बजार वोकारों की निवासी हूँ मुझे संतान सुप की प्राप्ती नहीं हो रही थी मैंने काफी जगा अपना इलाज करवाया जैसे की वोकारों धनबाद पर कहीं से मुझे पॉसिटिव रिजल्ट नहीं मिला तब लास्ट में मैं के पास आकर मिली और मैंने हमियोपतिक ट्रीटमेंट करवाया मात तीन महने के ट्रीटमेंट से मुझे लाब हुआ और मैंने एक हैल्डी बेबी को जनम दिया यह देखिए मेरा बेटा प्रशांद कुमार शाओ जो अभी एक साल का हो चुका है आप इनसे मिलिए और मैं करने का तरीका है बहुत ही अच्छा है जड़ तक जाकर के अपने पेशंट का इलाज करते हैं अम्भीका जी लोग जो है अंती मवस्था में होमियोपैत के पास आते हैं क्या कहना चाहेंगे कि वह पर्थमावस्था में ही आए हां उनको शुरू में आ जाना चाहिए जैसे हमेना मतलब चले जाते हैं अलोपती के तरफ हैं इसका साइड एफेक्ट भी है हमें पती का प्रॉफिट हो नहीं मगर लॉस तभी नहीं हुआ कोई साइड एफेक्ट नहीं है इसका आप अराम से पर ट्रीट्मेंट करवा है इसका चलिए यह बेबी अभी है आपका कर दोफ्यर मस्तिकों जाइड यह आपका आपका अराम से दोटने हैं आपका औका वहा है कैना आपका भी है भी है वाबाग जा है आपका रसब प्रॉब कर दो नहीं है झाल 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 झाल